The Redmi Note eleven T is all set to launch in India on November thirty. Yes दोस्तों, ये कंफर्म हो चुका है कि Redmi की तरफ से जो स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है Redmi Note eleven T five G, ये थर्टी नवंबर को इंडिया में लॉन्च होगा और ये अमेजन में माइक्रोसाइट्स पर लिस्टेड भी हो चुका है। So hey guys, welcome to the channel. और आज के इसी वीडियो में हम डिटेल्स में बात करेंगे और आज के इसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi Note eleven T five G के बारे में। सो वीडियो को एंड तक देखो। यस दोस्तों, ये कंफर्म हो चुका है कि Redmi की तरफ से Redmi Note eleven T five G November thirty को इंडिया में लॉन्च होते दिखाई देगा और ये डिवाइस अमेजन के माइक्रोसाइट पर भी लिस्टेड हो चुका है और यही स्मार्टफोन की सेल भी अमेजन से ही होगा। The smartphone is successor to Redmi Note ten five G जो कि लास्ट ईयर जुलाई में लॉन्च हुआ था और कंपनी की तरफ से ज़्यादा कुछ डिटेल्स अभी तक नहीं आया, लेकिन ऑनलाइन कुछ लीक्स की माने तो वहाँ पर ये सजेस्ट किया जा रहा है कि ये स्मार्टफोन Redmi Note eleven का रिब्रांडेड वर्जन हो सकता है जो कि रिसेंटली लास्ट मंथ चाइना में लॉन्च हुआ है। और कुछ रूमर्स की माने तो ये भी सजेस्ट किया जा रहा है कि ये smartphone Xiaomi Poco M four Pro five G का रिब्रांडेड होके इंडिया में लॉन्च होगा Redmi Note eleven T five G की नाम से। So we can expect almost same as the Poco M four Pro five G जो चाइना में भी Redmi Note eleven five G से सेल हो रहा है। और सो, इसमें हम kind of same specification expect कर सकते हैं। और दोस्तों इसकी कुछ एक्सपेक्टेड स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसमें six point six seven inch full H D plus AMOLED display हो सकता है with a refresh rate of ninety hertz और इसमें हमको two forty hertz touch sampling rate भी देखने को मिलेगा। और प्रोसेसर में six nanometer MediaTek Dimensity eight ten processor देखने को मिल सकता है with a RAM of four to six G B and one twenty eight G B of internal storage. और कैमरा सेक्शन में देखें तो ये स्मार्टफोन में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा with fifty megapixel primary lens और eight megapixel ultra wide and five megapixel micro lens. और फ्रंट में हमको सिक्सटीन मेगापिक्सल का एक सेल्फी शूटर भी देखने को मिलेगा। और ये स्मार्टफोन थ्री कलर वेरिएंट में भी लॉन्च होगा, पोको येलो, पावर ब्लैक और कलर ब्लू के साथ। और स्मार्टफोन लॉन्च होगा टू वेरिएंट में, four G B RAM, sixty four G B internal और सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। और दोस्तों ये स्मार्टफोन में हमको five thousand M A H का एक बैटरी देखने को मिलेगा with a support of thirty three watt fast charger. और दोस्तों इसमें बाकी फीचर्स की बात करें तो वही I think same रहने वाला है जो कि Poco M four Pro में देखने को मिला है। और ये Poco M four Pro recently ही यूरोप के कुछ कंट्री में लॉन्च हो चुका है, तो ये रिब्रांडेड होके इंडिया में Note eleven T five G के नाम से लॉन्च हो सकता है। और दोस्तों इसकी प्राइस की बात करें तो ये अराउंड फिफ्टीन थाउजेंड के अंडर लॉन्च हो सकता है। सो, देखते हैं दोस्तों इसमें और क्या कुछ अपग्रेड रहने वाला है और कौन कौन सी चेंजेस देखने को मिलेगा या फिर वही same to same Poco M four Pro ही देखने को मिलेगा। सो, दोस्तों ये बजट स्मार्टफोन होने वाला है और देखते हैं कौन कौन से फीचर्स रहने वाला है।
So thanks for watching guys, video end तक देखने के लिए। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करो। Thanks for watching.